गाइस, तो आज के इस वीडियो का थंबनेल देख के तो आप समझ ही गए होंगे कि ये वीडियो आपके लिए कितना ज़्यादा स्पेशल होने वाला है। इस वीडियो में जो चीज़ मैं आपको सिखाने वाला हूँ वो आपका पूरा का पूरा लॉस रिकवर करने वाली है, प्लस आपको एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनाने वाली है, बशर्ते आपको इस वीडियो को पूरा देखना होगा। और मैंने ये ट्रेड किस तरीके से प्लेस की है, किस बेसिस पे प्लेस की है, ये भी अभी एक्सप्लेन करूंगा आपको। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस चैनल पर नए हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और साथ ही साथ यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा टेलीग्राम चैनल, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है जहाँ पे मैं रोज शॉर्ट शॉर्ट्स प्रोवाइड करवाता हूँ, ठीक है। आप चाहो तो मेरा वीआईपी ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो। मेरे वीआईपी ग्रुप को ज्वाइन करना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। आपको मेरी लिंक से अपना अकाउंट क्रिएट करना है, then उसमें थर्टी डॉलर या फिर उससे जितना भी ज़्यादा आप डिपॉजिट कर सको उतना डिपॉजिट करके मुझे अपना अपनी ट्रेडर आईडी सेंड कर देना, तो मैं आपको अपने वीआईपी ग्रुप में ऐड कर कर दूंगा। आप मेरा वीआईपी ग्रुप चेक कर सकते हो। यहाँ पे मैं कंपाउंडिंग भी करवाता हूँ, sure shot daily sure shots भी प्रोवाइड करवाता हूँ। तो मेरे वीआईपी मेंबर्स जो है ओवरऑल डेली प्रॉफिट में ही रहते हैं। इनकी लाइफ मैंने जो है एकदम चेंज करके रखी। तो अगर आप भी अपनी लाइफ को चेंज करना चाहते हो तो आप मेरा वीआईपी ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो और साथ ही साथ मेरा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप वहां से मेरा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। तो चलो यार, अभी सबसे पहले मैं आपको ये वाली ट्रेड एक्सप्लेन किया देता हूँ कि मैंने ये ट्रेड क्यों प्लेस की थी और यहाँ पे मैं हंड्रेड परसेंट श्योर भी था कि मैं ये ट्रेड विन जो है जीतूंगा ही जीतूंगा, ये ट्रेड विन करूंगा ही करूंगा। यहाँ पे आप देख रहे होंगे मैंने five hundred dollar five hundred dollar की पांच ट्रेड ली थी और पांचों की पांचों ट्रेड विन हुई इस ग्रीन कैंडल पे, ठीक है। तो चलो यार, अभी मैं आपको बता देता हूं कि ये ट्रेड मैंने कैसे प्लेस की थी खुद। और साथ ही साथ इस वीडियो पे जो भी बेस्ट कमेंट्स रहेंगे उनको जो है मैं टेन डॉलर का गिव अवे करूंगा। तो आप कोशिश करना कि आपका सबसे बेस्ट कमेंट रहे ताकि आप गिव अवे के हकदार रहें, ओके। चलो यहाँ पे आप देख पाएंगे, पहले तो मैं एक यहाँ पे एक लाइन ले लेता हूँ। देखिए, थोड़ा बहुत प्राइस एक्शन, थोड़ा बहुत नहीं, आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्राइस एक्शन ही फॉलो करना रहेगा। ऐसी मार्केट में कोई भी चीज़ नहीं है जो आपको प्राइस एक्शन के बिना आपको एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बना के रख दे, ठीक है। भले ही आपके हाथ में कोई बग भी लग जाए, कुछ भी लग जाए, ठीक है। तो यहाँ पे एक लेवल है, यहाँ पे आप एक लेवल देखेंगे, यहाँ से मार्केट जो है पुल बैक हुआ था, यहाँ से मार्केट जो है गिरना स्टार्ट हुआ था। तो यहाँ पे एक हमें स्ट्रॉन्ग एस एन आर की पहचान हो गई और साथ ही साथ मार्केट ने यहाँ पे कुछ देर कंसोलिडेट भी किया था। अगर हम यहाँ पे जो है थर्टी सेकेंड्स की कैंडल पे जाएंगे या फिर फाइव फाइव सेकेंड्स की कैंडल पे जाएंगे, तब आप देख पाएंगे कितना भयंकर तरीके से यहाँ पे मार्केट ने कंसोलिडेट किया था, ठीक है। अब यहाँ पे हमें ये तो पता चल गया कि मार्केट जो है यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग एस एन आर क्रिएट कर रही है। मार्केट ने यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग एस एन आर क्रिएट किया। Then यहाँ पे मैंने क्या चीज़ देखी, ऐसे आप, आप ट्रेड प्लेस नहीं कर सकते। अगर आपने इतनी चीज़ें जो मैंने आपको अभी बताई, आपने उस बेसिस पे यहाँ पे ट्रेड प्लेस कर दी तो आपका ट्रेड का लॉस होना कंफर्म हो जाएगा, ठीक है। कंफर्म तो नहीं होगा लेकिन फिफ्टी फिफ्टी हो जाएगा कि आप लॉस कर भी सकते हो, विन भी कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने क्या देखा, यहाँ पे एक ये पहली वाली सेलर्स की कैंडल देखी कि ये सेलर्स की कैंडल है, रेड कैंडल सेलर्स की है और ये सेलर्स की कैंडल ये बता रही है कि यहाँ पे सेलर्स एग्जॉस्ट हो चुके हैं, बट अभी हमारे लेवल को टच नहीं किया था।
तो एक, एक और कैंडल बनी रेड और इसने हमारे लेवल को टच किया और साथ ही साथ इसकी हमने विक्स देखी, इसकी विक्स जो है काफ़ी बड़ी थी, बॉडी से तो काफ़ी बड़ी थी। तो हमने यहाँ पे एकदम हम श्योर हो गए कि यहाँ पे जो है सेलर्स जो है बिल्कुल एग्जॉस्ट हो चुके हैं, अब सेलर्स खत्म हो चुके हैं, अब बायर्स की बारी है। अब यहाँ पे बायर्स एंटर करेंगे, प्लस हमारा एक लेवल भी है, तो यहाँ पे बायर्स ने एंटर किया, सेलर्स एग्जॉस्ट हुए, तो हमने यहाँ पे एक बायर्स की तरफ मतलब कि कॉल डायरेक्शन में यहाँ पे अप की ट्रेड ली और हमने ये ट्रेड विन की। तो ऐसा ही कुछ इस वीडियो में मैं आपको काफ़ी सारी चीज़ें बताने वाला हूं और साथ ही साथ वीडियो के एंड में आप, मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप लॉस से कैसे बच सकते हो। जो कुछ आपको सिखाऊंगा इस वीडियो में, जो कुछ भी सिखाऊंगा, कहीं ना कहीं उसमें ऐसा भी होगा कि आप गलत ट्रेड प्लेस करोगे कभी तो आप जो है मैंने जो आपको सिखाया है उसमें भी आपका लॉस हो सकता है। तो लास्ट में मैं आपको एट the end, video के एंड में मैं आपको ये भी सिखाऊंगा कि आपको ट्रेड कहाँ पे स्टॉप करना है, आपको ट्रेड कहाँ प्लेस नहीं करनी है, ताकि आप लॉसेस से बच सको और सिर्फ आप प्रॉफिटेबल trades ले सको। ठीक है, तो चलिए अभी वीडियो के मेन पॉइंट पर आते हैं। आपको मैंने सब कुछ बता दिया है कि आ, ये ट्रेड मैंने कैसे जो है प्लेस की थी और आपको मैंने टेलीग्राम का भी बता दिया, तो आप वो सब तो कर ही लेना। ओके, तो अभी चलिए हम वीडियो के मेन टॉपिक पर आते हैं। ओके, तो चलिए, तो यहाँ पे हम कोई भी पेयर उठा लेते हैं। अभी हमने इस पेयर को उठाया था, इस पेयर में हमने आपको एक एग्जांपल दिया। और एक और मेन चीज़ आपको जो इस वीडियो में जो चीज़ मैं आपको सिखाने वाला हूँ वो otc market और लाइव मार्केट दोनों में वर्क करेगी। आप किसी में भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन आपको हर एक चीज़ पॉइंट टू पॉइंट समझनी होगी। अगर आप कोई भी पॉइंट मिस करते हो तो आप वीडियो सॉरी आप अपना प्रॉफिट की बजाय आप अपना लॉस कर सकते हो। इसलिए मैं चाहूँगा कि आप हर एक पॉइंट को अच्छे से देखें, अच्छे से सीखें, अच्छे से पढ़ें और अगर आप नोट करना चाहो तो नोट भी कर सकते हो। और साथ ही साथ एक और पॉइंट लास्ट में जो मैं आपको बताऊंगा वो ये कि आपको ट्रेड कहाँ प्लेस नहीं करनी। मैं बार बार बोल रहा हूँ कि आपको ट्रेड कहाँ प्लेस नहीं करनी है, वो चीज़ ज़रूर देख लेना, क्योंकि वो आपको लॉस से बचा सकती है। एक वही चीज़ जो है आपको लॉस से बचा सकती है। बाकी आप प्रॉफिटेबल ट्रेडर तो बन ही सकते हो अगर आप इतना कुछ सीख लेते हो तो। ठीक है, तो चलिए अभी मैं किसी भी पेयर को उठा लेता हूँ। लाइक यहाँ पे मैं यूरो ए यू डी के पेयर को उठा उठा लेता हूँ और यहाँ पे मैं अपने सारे ही लेवल्स को ड्रॉ कर लेता हूँ, सारे ही लेवल्स। अब जितने भी लेवल्स होंगे, मैं यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन ले ली मैंने तीन चार पाँच जितनी भी थी। अब यहाँ पे हम शुरुआत करते हैं कुछ यहाँ से, लाइक मैं यहाँ से शुरुआत करूँगा। यहाँ पे मेरे पास जितनी भी हॉरिजॉन्टल लाइन है पहले मैं उनको बारी बारी एकदम अच्छे से प्लेस कर देता हूँ। Then मैं आपको बताऊंगा कि मैंने किस बेसिस पे उनको प्लेस किया है और आप किस बेसिस पे उनको जो है कर सकते हो प्लेस। और वैसे ही आपको भी प्लेस करना है ताकि आप भी मेरी तरह सेम ट्रेड कर पाओ और प्रॉफिट में रह पाओ। ओके, लाइक ये वाली, ओके, और भी काफ़ी सारी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगी। मैं आपको बारी बारी सबको प्लेस करना बता दूंगा। ठीक है, आ, ये वाली तो ठीक है। ओके, वीडियो काफ़ी ही ज़्यादा यूज़फुल है आपके लिए, तो मैं चाहूँगा कि आप बिल्कुल भी इसको बिल्कुल भी पॉइंट टू पॉइंट, आप हर एक चीज़ पॉइंट टू पॉइंट पढ़ें इसकी। ऐसा नहीं है कि आपने ये सीखा वो नहीं सीखा, ये सीखा वो नहीं सीखा। वीडियो थोड़ा सा लेंदी हो सकता है, लेकिन अगर किसी वीडियो से आपकी लाइफ चेंज हो रही है तो भाई आपके लिए वो वीडियो यूज़फुल है और आपके लिए वर्थ है। ठीक है, तो आप इस वीडियो को प्लीज़ मिस मत करना, इसको ज़रूर से ज़रूर पूरा देख के जाना।
ओके, एक लेवल यहाँ पे हुआ और एक लेवल हमारा यहाँ पे था। ओके ठीक है, एक लेवल ये, एक लेवल ये, और ये वाला लेवल थोड़ा सा गड़बड़ लग रहा है मुझे, तो इस लेवल को थोड़ा और अच्छे से जमा लेते हैं हम। लाइक इस लेवल को कहाँ पे कहाँ पे, ओके ओके यहाँ पे समथिंग यहाँ पे, ओके ठीक है। अभी मैंने यहाँ पे कुछ चार लेवल्स ड्रॉ किए हैं, आप चाहो तो इससे भी ज़्यादा ड्रॉ कर सकते हो। मैंने आपको सिखाने के लिए यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ चार लेवल्स रखे हैं और इन चारों लेवल्स को एक्सप्लेन करता हूँ मैं आपको कि कहाँ पे आपको कैसे ट्रेड करनी है, क्या क्या देखना है। आपको हर एक कैंडल का ध्यान रखना पड़ेगा, आपको हर एक लेवल का ध्यान रखना पड़ेगा, मार्केट के ट्रेंड का ध्यान रखना पड़ेगा, आपको हर एक चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी। ऐसे ही नहीं बन जाता कोई प्रॉफिटेबल ट्रेडर, आपको काफ़ी सारी चीज़ें ध्यान में रखनी पड़ती हैं और फिर सबको कंबाइन करके then आपको ट्रेड प्लेस करनी होती है। ओके, तो यहाँ पे मैं शुरुआत वाली जो मैंने यहाँ पे एक वो ली है, क्या बोलते हैं, हॉरिजॉन्टल लाइन ली है, यहाँ से स्टार्ट करता हूँ। ठीक है, लाइक यहाँ से जब हम स्टार्ट करेंगे तो अभी आप देखेंगे कि यहाँ पे मार्केट गया था और यहाँ से मार्केट में सेलर्स ने एंटर किया और मार्केट ने पुल बैक मार दिया यहाँ से। ठीक है, तो यहाँ पे हमें ये समझ में आ गया कि मार्केट में यहाँ पे कुछ ना कुछ है, हमारा एस एन आर लेवल बन रहा है। एस एन आर का मतलब होता है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, यहाँ पे हमारा एस एन आर बन रहा है। ओके, तो अब मार्केट जब भी यहाँ आएगी तो हम मार्केट की हरकतों को नोटिस करेंगे, हम मार्केट की हरकतों को नोटिस करेंगे और देखेंगे कि मार्केट यहाँ पे कौन सी कैंडल और कैसी कैंडल बना रही है, जिस बेसिस पे हम यहाँ पे ट्रेड लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख पाएंगे ये यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल बनी हुई थी और ये एक ग्रीन कैंडल ऐसी कैंडल है जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैंडल होती है और ये बायर्स को और आगे जाने की जाने के लिए फोर्स करती है। बट यहाँ पे ऐसा नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि ऊपर एक एस एन आर लेवल था। ठीक है, तो यहाँ पे बायर्स को फोर्स तो किया, लेकिन ऊपर एस एन आर होने की वजह से यहाँ पे ये कैंडल रेड बन गई, ऊपर मार्केट नहीं जा पाया। ठीक है, आपको इतना समझ में आया। तो अब आपको ये भी समझ में आएगा कि आपको यहाँ पे ट्रेड अवॉइड करनी है, क्योंकि ये एक ग्रीन कैंडल जिसकी ऊपर की तरफ विक्स है ग्रीन कैंडल में, तो वो एक इशारा होती है बायर्स का कि यहाँ पे मार्केट बुलिश हो सकता है। ठीक है, आगे जाके मार्केट बुलिश भी हुआ है, आप देख सकते हैं काफी ज्यादा बुलिश हुआ मार्केट यहाँ पे। तो अभी हम यहाँ पे नेग्लेक्ट करेंगे, लेकिन वहीं पे वापस से मार्केट आया और यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल फिर से बनी, लेकिन अब ये शो कर रही थी कि यहाँ पे बायर्स जो है डिक्रीज हो चुके हैं। ठीक है, ये वाली कैंडल शो कर रही है कि यहाँ पे बायर्स डिक्रीज हो चुके हैं, क्योंकि यहाँ पे इसकी नीचे वाली विक है बड़ी है, ना कि ऊपर वाली विक बड़ी है। ठीक है, और साथ ही साथ इसकी बॉडी जो है इस वाले लेवल से नीचे ही है, इसकी नीचे वाली बॉडी बड़ी है। इसका सीधा सीधा मतलब ये है कि इस यहाँ पे सेलर्स एंटर कर चुके हैं और प्लस हमारा ऊपर एक लेवल भी है। अब सेलर्स ने एंटर किया, ऊपर हमारा लेवल भी है, तो हमें यहाँ पे हंड्रेड परसेंट के लिए एक ट्रेड मिलती है और हम अच्छा खासा विन करते हैं इस वाली रेड कैंडल पे। ठीक है, आपको ये लेवल समझ में आया। ऐसे ही मैं आपको बारी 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 से लेवल समझाते जाऊंगा और आपको जब भी ये लेवल्स पे ट्रेड मिलेगी, ऐसा नहीं है कि आपको मैं जो लेवल से दिखा रहा हूँ वैसे ही लेवल्स देखने के लिए मिले, लेकिन हाँ अगर मैं आपको सारे लेवल्स एक्सप्लेन कर देता हूँ तो शायद शायद नहीं पक्का आप जो है एक मेरी तरह ट्रेड करना सीख जाओगे। ओके, तो अभी मैं यहाँ पे आ जाता हूँ। अब मैंने ये वाला लेवल क्यों ड्रॉ किया, आप थोड़े कंफ्यूज में होंगे आ, कि ये लेवल क्यों ड्रॉ किया। इसको थोड़ा हाईलाइट कर लेता हूँ मैं, इसको थोड़ा मोटा करके, लाइक इसको थोड़ा यहाँ से इसकी थिकनेस को बढ़ा देता हूँ और कलर मैं कर देता हूँ यहाँ पे इसका येलो, ताकि आपके लिए विजिबल हो। कलर चेंज नहीं हुआ, सॉरी। ओके, यहाँ पे येलो कलर कर दिया। ओके, तो अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने ये वाली कैंडल यहाँ, ये ये वाले लेवल को यहाँ पे ड्रॉ क्यों किया, ठीक है, ये वाले लेवल को यहाँ पे ड्रॉ क्यों किया। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे एक डॉजी कैंडल है, एक ये डॉजी कैंडल है, एक ये डॉजी कैंडल है। आप दोनों ही डॉजी कैंडल को देख लीजिए, ये doji candle, doji candle. Doji candle हम किनको बोलते हैं? जिनकी विक्स और शेडो, सॉरी विक्स और बॉडी दोनों ही सेम होती है। अब इसकी विक्स और बॉडी दोनों ही सेम है, विक्स और बॉडी का साइज दोनों का सेम है, तो ये इसे हम बोलते हैं डॉजी कैंडल। और ये डॉजी कैंडल किसका इशारा होती है? ये डॉजी कैंडल बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एस एन आर होती है। और यहाँ पे तो एक ही साथ दो दो डॉजी बनी हुई है, तो आप सोच सकते हैं कितना स्ट्रॉन्ग एस एन आर level होगा ये। अब हमें इंतजार था कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाए या नीचे जाए, इन डॉजी कैंडल्स के बाद मार्केट नीचे जाए या ऊपर आए। अब मार्केट यहाँ से ऊपर नीचे जाने के बाद जब भी मार्केट इस लेवल पे आएगी तो हम कुछ ना कुछ ऐसा नोटिस करेंगे यहाँ पे कि मार्केट यहाँ से क्या करने वाली है। ओके, वो हमें कैसे पता चलेगा? वो हमें यहाँ पे इस लेवल पे जो कैंडल आएगी उससे पता चलेगा। अब यहाँ पे ये ग्रीन कैंडल आई, ये वाली ग्रीन कैंडल आई, आप देख सकते हैं ग्रीन कैंडल यहाँ तक गई होगी पहले, तभी इसकी इतनी लंबी विक बनी है, इस वाले लेवल पे टच किया होगा। और यहाँ पे कहीं ना कहीं बायर्स बैठे हुए थे, पहले ये सेलर्स जा रहे थे ऐसे नीचे नीचे की तरफ सेलर्स जाते हैं, यहाँ से सेलर्स जा रहे थे नीचे, सेलर्स जाते जा रहे थे जाते जा रहे थे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे कहीं ना कहीं यहाँ पे बायर्स बैठे हुए थे और उन्होंने इसे एकदम से रिएक्शन दिया, जो कि यहाँ से ऊपर चली गई और यहाँ से इसकी बॉडी बन गई, ठीक है। तो ये होता है सेलर्स और बायर्स की फाइट में, ठीक है। तो हमें ये तो समझ में आ गया कि यहाँ पे बायर्स बैठे हुए हैं, तभी उन्होंने इस वाली रेड कैंडल, क्योंकि पहले ये रेड कैंडल थी, यहाँ से बनना स्टार्ट हुई थी, यहाँ तक गई थी, पहले ये रेड कैंडल थी, सेलर्स की थी, ठीक है। लेकिन यहाँ पे बायर्स बैठे हुए थे, बायर्स ने इनको धक्का मारा और इस कैंडल को ग्रीन बना दिया। अब हमें समझ में आ गया कि बायर्स एंटर हो चुके मार्केट में, हमारा लेवल प्लस बायर्स। आप सेलर्स बायर्स की लड़ाई देख रहे हैं और लेवल्स को समझ रहे हैं और साथ ही साथ आप कैंडल साइकोलॉजी के साथ ट्रेड कर रहे हैं, तो आपका विन होना कंफर्म है। अब आपको यहाँ पे ये पता चल गया बायर्स बैठे तभी इस कैंडल को इतना धक्का मारा, इसको रिजेक्शन दिया यहाँ से और ये कैंडल यहाँ से ऊपर चली गई। अब हमें नेक्स्ट ग्रीन कैंडल पे ट्रेड करना था और हमारी ये ग्रीन कैंडल भी विन होती है, ठीक है। मैं आपको आपके सामने लेवल सारे ड्रॉ करके बता रहा हूँ, आपके सामने सब कुछ करके बता रहा हूँ, एक एक चीज बारीकी से समझा रहा हूँ। अब अगर फिर भी आप नहीं समझना चाहते, आप सीखना नहीं चाहते, वीडियो को बीच में छोड़ के जा रहे हैं या फिर जो भी आप कर रहे हैं, तो वो आपकी जिम्मेवारी है भाई कि आपको सच में सीखना ही नहीं है या फिर मतलब आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं। ट्रेडिंग में अपना सिर्फ पैसा लॉस करने आए हैं, आपको सिर्फ पैसा गंवाना है और कोई भी एक strategy के पीछे भागते रहना है कि कुछ मिल जाए मुझे, कोई ऐसा कुछ सिखा दे, कोई बग दे दे, कोई कुछ दे दे, तो उसके पीछे भागते रहो मेरे भाई, आपको जीवन में कभी नहीं मिलने वाली है, कभी भी नहीं मिलने वाली है।
आपको जो चीज़ें मैं सिखा रहा हूँ वो शायद यूट्यूब पे आपको फ्री में कोई नहीं सिखाएगा। हाँ, आपको पेड कोर्सेज में शायद ये चीज़ें थोड़ी बहुत देखने के लिए मिल जाएंगी, लेकिन फ्री में तो आपको कोई भी नहीं सिखाने वाला है। तो अगर आप चाहते हो कि आपको ये चीज़ें फ्री में मिल रही हैं तो इसकी वैल्यू करो। अगर यही चीज़ मैं आपको पैसे से देता तो शायद आपको वैल्यू रहती इसकी और आप इस वीडियो को पूरा देखोगे, एकदम ध्यान से लगा के देखते, लेकिन वही चीज़ आपको फ्री मिल रही है तो शायद आपको इतनी ज़्यादा वैल्यू ना रहे। ठीक है, आप I hope आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे। तो मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को पूरा देखें। ओके, तो चलिए अभी नेक्स्ट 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 कैंडल पे चलते, नेक्स्ट लेवल पे चलते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे मेरा नेक्स्ट लेवल यहाँ पे बना हुआ है। ठीक है, अभी इस लेवल को हम देखेंगे और इस लेवल पे हम देखेंगे कि यहाँ पे मार्केट ने थोड़ा बहुत कंसोलिडेट किया था, थोड़ा बहुत कंसोलिडेट किया था। अब यहाँ पे हमें एक एस एन आर लेवल तो समझ में आ गया, यहाँ से लेके यहाँ तक एस एन आर है या फिर यहाँ से लेके यहाँ तक एस एन आर है। अब मार्केट जब भी वापस यहाँ पे टच करने आएगी तो हम यहाँ पे एक आ, जो है कॉल के लिए ट्रेड लेंगे, मतलब अप के लिए ट्रेड लेंगे। बट यहाँ पे कुछ लोग क्या मिस्टेक कर देते हैं, यहाँ पे इस लेवल पे मार्केट आ नहीं पाई और आपने इस रेड कैंडल को देखा और आपको लगा कि मार्केट लेवल पे आ चुकी है, बट ये मार्केट जो है कैंडल लेवल पे नहीं आई थी। खैर हमारी ये ट्रेड विन हुई है, यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनी है। अगर आप ट्रेड ले तो शायद आप विन कर जाते, फिफ्टी फिफ्टी रहता, आप विन भी कर सकते थे, लॉस भी कर सकते थे। लेकिन आपको वेट करना है कि कैंडल जो है आपके प्रॉपर वहीं पे पहुंचे जहां पे आपका लेवल है। अगर चींटी बराबर भी, एक बाल बराबर भी गैप रह रहा है तो आप वहां पे हड़बड़ी मत कीजिए, वहां पे आप ट्रेड करना अवॉइड कीजिए, वहां पे ट्रेड लीजिए ही ना। ठीक है, तो यहाँ पे आपको ये चीज़ तो समझ में आई आ ही गई होगी I hope. अब बात करते हैं कि आपको ट्रेड कहाँ नहीं लेना है। मार्केट में ऐसे काफ़ी सारे लेवल्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे और आपको लगेगा कि भाई ट्रेड ले लो, ट्रेड ले लो, ट्रेड ले लो, क्योंकि आदमी जब काफ़ी दिन, आदमी नहीं, एक ट्रेडर काफ़ी देर से वेट करता रहता है और उसे जब कोई अपॉर्चुनिटी दिखती है तो वो अपने हाथों को रोक नहीं पाता, उसके अंदर फोमो आ जाता है, फियर ऑफ मिसिंग आउट। उसको लगता है कि अभी ये ट्रेड मैं मिस कर दूंगा, ठीक है, ये ट्रेड मैं मिस कर दूंगा, ये ट्रेड मैं मिस कर दूंगा। तो वो चीज़ आपको नहीं करनी है, आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना है, जैसे कि मैंने यहाँ पे बताया। ओके, तो चलिए अभी मैं आपको बताता हूँ कि आपको ट्रेड कहाँ कहाँ नहीं करनी, आपको किस किस कैंडल पे ट्रेड नहीं करनी। अब मान लीजिए ये एक अप ट्रेंड है, ये एक अप ट्रेंड है, ठीक है। अब हम मेन बात पे आए कि आपको ट्रेड कहाँ नहीं करनी। अभी मैं बता रहा था आपको ट्रेड कहाँ कहाँ करनी है, अब मैं बता रहा हूँ कि आपको ट्रेड कहाँ नहीं करनी है। ये एक अप ट्रेंड है। अब इस अप ट्रेंड में अगर आपको कोई भी ट्रेड डाउन के लिए मिल रही है तो आपको बिल्कुल ट्रेड नहीं करनी है, आपको सिर्फ और सिर्फ ट्रेड विथ ट्रेंड करना है, ठीक है। आप ट्रेंड के साथ ट्रेड करोगे, हाँ यही ट्रेंड अगर डाउन होता तो आप शायद यहाँ पे आप ट्रेड कर सकते थे, शायद नहीं, आप हंड्रेड परसेंट ये मान लीजिए ये ट्रेंड था, जैसे कि ये ट्रेंड यहाँ पे आप डाउन के लिए ट्रेड ले सकते थे, लेकिन उस डायरेक्शन में इस वाले इस वाले पेयर में, लाइक कौन सा पेयर था, ये वाला पेयर था, इस वाले पेयर में आप बिल्कुल नहीं ले सकते ट्रेड। इस वाले पेयर में क्यों ट्रेड नहीं ले सकते, क्योंकि ये ट्रेड ये पेयर अप का है, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ग्रीन कैंडल पे ट्रेड किया जा सकता है, ना कि रेड कैंडल पे। तो यहाँ पे जितने भी ट्रेड लेने हैं आपको सिर्फ और सिर्फ ग्रीन पे ट्रेड लेने हैं, भले ही आपको डाउन की ट्रेड मिले लेकिन तब भी आपको ट्रेड प्लेस नहीं करनी है मेरे भाई। ओके, चलिए अब नेक्स्ट चीज पे चलते हैं। नेक्स्ट चीज आपको ये ध्यान रखनी है, अगर यहाँ पे अप ट्रेंड है और अगर यहाँ पे मान लीजिए ये वाली एक रेड कैंडल है, ये रेड कैंडल है, रेड कैंडल की विक अगर नीचे साइड बड़ी हुई, ऊपर साइड बिल्कुल ना हुई और नीचे साइड हुई, तो इसका सीधा सीधा इशारा होता है कि यहाँ पे सेलर्स काफ़ी ज़्यादा हैं। अब भले ही आपका यहाँ पे एक लेवल बन रहा हो, मान लीजिए ये लेवल आपका बन रहा हो, यहाँ पे थोड़ा सा इसको देखेंगे, ये वाला लेवल भले ही आपका यहाँ पे बन रहा हो, <clears throat> ये लेवल आपका भले ही यहाँ पे बन रहा हो और इस कैंडल ने टच भी किया, लेकिन इसकी विक नीचे बड़ी है रेड कैंडल की, तो आपको यहाँ पे बिल्कुल भी एंटर नहीं करना है, मार्केट में ट्रेड नहीं करना है, क्योंकि ये सेलर्स की सेलर्स की कैंडल रहती है, यहाँ पे सेलर्स होते हैं। अगर नीचे की विक थोड़ी सी बड़ी होती है और ऊपर की विक होती नहीं है तो ये सेलर का होता है। सेम चीज़ होती है बायर्स के साथ, लेकिन बायर्स को हमें ऊपर की साइड विक देखनी रहती है, बायर्स की ऊपर साइड की विक बड़ी होनी चाहिए और सेलर्स की नीचे साइड की विक। ऊपर साइड की बायर्स की बायर्स की विक बड़ी होगी तो इसका मतलब ये होता है कि बायर्स यहाँ पे स्ट्रॉन्ग है। अगर यहाँ पे बायर्स की नीचे वाली वो विक जो है बड़ी होती तो हमें इससे पता चलता कि बायर्स जो है वीक है, ठीक है। तो ये होता है सेलर्स और बायर्स के बीच में फ़र्क। और ये वाली कैंडल्स जब भी आपको एस एन आर लेवल पे यानी कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पे देखने के लिए मिलती है तो आपको बिल्कुल भी ट्रेड नहीं करना है, ट्रेड को अवॉइड करना है। तो यहाँ पे मैंने आपको दो चीज़ें बताई, एक विक्स का लोचा कि आपको विक्स देखनी है, नीचे की विक बड़ी नहीं होनी चाहिए, नीचे की विक बड़ी है अगर रेड कैंडल की तो हमें कॉल के लिए ट्रेड नहीं लेनी है। अगर वहीं पे अगर ऊपर की विक बड़ी है ग्रीन कैंडल की तो हमें डाउन के लिए ट्रेड नहीं लेना है। तो यहाँ पे हमें इस तरीके से ट्रेड अवॉइड करना है। साथ ही साथ आपको मैंने ये भी बताया कि अगर मार्केट अप ट्रेंड में है तो हमें डाउन की ट्रेड बिल्कुल भी नहीं लेनी है, मार्केट अगर डाउन ट्रेंड में है तो हमें जो है डाउन की ट्रेड लेनी है। ऐसा ही सेम होता है, डाउन ट्रेंड में है तो हम ग्रीन के लिए ट्रेड नहीं ले सकते, अगर अप ट्रेंड में है तो हम डाउन के लिए ट्रेड नहीं ले सकते, ठीक है। सो I hope आपको एक एक चीज़ अच्छे से समझ में आई होगी। आपको अगर कोई भी डाउट है तो आप मुझे जो है कमेंट कर सकते हो। साथ ही साथ आपको मैंने टेलीग्राम के बारे में बताया, यहाँ पे मैं कंपाउंडिंग भी करता हूँ, शॉर्ट शॉर्ट्स भी देता हूँ, तो आप मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में। आप मेरा वी आई पी ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हो तो उसको भी ज्वाइन करना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। आप मेरी लिंक से अपना अकाउंट क्रिएट कीजिए, अपने quotex का अकाउंट क्रिएट कीजिए, then उसमें थर्टी डॉलर या फिर उससे जितना भी ज़्यादा आप डिपॉजिट कर सकते हो उतना डिपॉजिट करके मुझे अपनी ट्रेडर आईडी रोहित भाई थ्री टू वन पे सेंड कीजिए, मैं आपको अपने वी आई पी ग्रुप में ऐड कर दूंगा, ठीक है। तो चलिए फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ यार इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना और साथ ही साथ अपना बेस्ट कमेंट भी करना मत भूलना। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी करके रख लो, क्योंकि आगे भी ऐसे ही तगड़े तगड़े वीडियोस मैं लाने वाला हूँ, ठीक है। तो आप इसको सब्सक्राइब भी करके रख लेते हैं, ठीक है, रख लीजिए। बाकी मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। जय हिंद, वंदे मातरम।